ओम सिरी गनेशा नमदोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 अगस्त गुरुवार के रासी फलके बारे में कि यह दिन दोलाराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजेटिव रहने वाला है दोस्तो आज आर्थिक इस्थिति आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्थिति में एजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ति के उदेसों की आज पूर्ति हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साथि साथ समय आज आपके लिए भहतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तों आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से राहत मिलेगी आज दोफैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुवाद में ही अपने महत्पपून कार्रोश सम्मंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक राहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधवुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में ऐ प्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही है अपने काम के प्रति एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती है विध्यारतियों को भी किसी कमपटिशन में सपलता मिलने की आज पूरी संभाव ना है दोस्तो इस समय की की गई महनत के उचित परिणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी है दोस्तो आज भाग्य आपके पक्ष में है पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक्षांती समर्दिक की प्राप्ती हो और घरेलू विकास संबव हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विसेश रूप से रखें दोस्तो साथ साथ किसी समय भावुक्ता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पड़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परन्तु जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है दोस्तो आए के साथ साथ घर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना वरतें दिल की बजाए दिमाग से निर्णेले भविस्य की चिंता को छोड़ कर वरतमान गति विद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य ही लाबदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवरती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना आति आवशक है आज कोई पेमिंट भी आपको करनी पड़ सकती है जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी गमजूर हो सकती है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के सी रहने वाली है दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेधर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंगे दोस्तों साथ इसाथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी वैतीत करें दोस्तों परिवार का वाता वरण आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्त रखना आवश्चक है साथ साथ पती पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वाता वरण खुस नुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गतिविदियों में चोटी-चोटी परिसानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता पराप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पैसा वाले ध्यान रखें कि उच अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं हल होंगी नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तरक्की के योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ किसी अंजान व्यक्ति से अचाना के घनिश्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वेवसाइक गति विदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल खर रखने की आवश्च रखता है वे ध्यारतियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने वाला है साथी साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिस से आने वाले समय में आपको अवस्य ही फाइदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उच्चित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद दो केले लें इसके बाद आप इन दो केलों पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर भगवान श्रीहरी विश्णुजी का इसमना करते हुए किसी भी गाय को खिला दे और मनी मन अपनी मनों काम नहीं मागें या दोस्तो कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार रहें भगवान श्रीहरी विश्णुजी का सिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्णुजी का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल स कमेंट्स बोक्स में जैस्ट रिहरी विश्ट नों वस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद